दोस्तो Xiaomi अपने नए स्मार्टफोन को जल्द ही लॉंच करने वाली है जिसका नाम है MI10 और ये स्मार्टफोन की लॉंच डेट भी सामने निकल के आचुकी है ये स्मार्टफोन 11 फरवरी को लॉंच किया जाएगा और साथ ही इंटरनेट पे एक टीजर भी सामने आया है जो कि Xiaomi के इस फ्लैक्सिव स्मार्टफोन के लॉंच डेट की और इसारा देता है दोस्तो इमेज पे अगर एक नजर डालते हैं तो Xiaomi की इस नए स्मार्टफोन MI10 का डिजैन काफी हद तक MI Mix Alpha के कंसेट फोन से मेल खाता है और इसके अलाबा MI10 Pro 5G स्मार्टफोन की इमेज भी लिक्स की गई है इमेज में पंच होल डिस्पले और क्वार्ट रियर कैमरा वाला सेट अप नजर आ रहा है दोस्तो चीनी माइक्रो ब्लॉगिंग साइट वीबो पे MI10 की इमेज लिक्स की गई और इमेज से साफ परा चलता है कि ये स्मार्टफोन में मिरने वाला प्रोसेसर Qualcomm Snapdragon 865 के साथ आ सकता है और साथी ये स्मार्टफोन 11 फरवरी को लांच किया जाएगा और साथी से पहले भी स्मार्टफोन के बारे में लांच डेट की जनकारी दी गई थी दोस्तो लॉंच जेट के अलावा स्मार्टफॉन की डिजाइन भी लिक्स की गई है और इमेज में साफ पता चलता है कि ये स्मार्टफॉन में क्वाड रियर कैमार सेट अप देखने को मिलता है जो की वर्टिकल स्ट्रीप में है और रियर पैनल पे MI Mix Alpha जैसा डिजाइन और वहीं बात किया जाए फ्रांट पैनल पे तो यहाँ पे कर्व डिस्प्ले के साथ ये स्मार्टफॉन देखने को मिलेगा दोस्तो इसके अलावा MI 10 Pro 5G स्मार्टफॉन की इमेज भी लिक्स की गई और इमेज से साब पर चलता है इस फ्रैक से इस स्मार्टफॉन में पंच होल डिस्प्ले के साथ लॉंच किया जाएगा और 37 में मिलने वाला चार्जा जो की काफी पावफुल देखने को मिलता है य इसके अलावा स्रीम कार्ट स्लोट रखने को मिलता है और एक माइक्क्रोफॉन भी नजर आ रहा है और किनारे पे ध्यान दिया जाए तो यहां पे एक एक स्पीकर ग्रिल्स देखने को मिलता है और दो माइक्क्रोफॉन भी देखने को मिलते हैं और इसके अलावा इमेज मे 65W की चार्जिंग को भी दिखाय गया है दोस्तो इस दिखाय गए इमेज को अगर ध्यान से देखा जाया तो नीचे की तरफ एक वार्टर मार्क दखने को मिलता है जहां पे लिखा है 108 MB का Quad Camera तो संभव है कि AMI 10 Pro स्मार्टफोन में 108 मिया पिसल का Camera Sensor के साथ लॉंच किया जा सकता है दोस्तो इसके अलावा वीडियो अच्छी लगी तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हो में चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़ेए को दना मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक्स फर वाचिं